कैसे हो दोस्तों? दोस्तों कई बार हम अपने पीसी या लैपटॉप में कुछ ऐसा काम कर रहे होते हैं जिसमें BIOS में या UEFI में जाने की जरूरत पड़ती है, क्योंकि बहुत सारे इंपॉर्टेंट सेटिंग्स वहाँ पे होती हैं, बहुत सारे हार्डवेयर रिलेटेड सेटिंग्स वहाँ पे होती हैं। तो पुराने लैपटॉप में BIOS आता था और नए लैपटॉप में BIOS की नई टेक्नोलॉजी UEFI आती है, और दोनों को ओपन करने का या वहाँ पे जाने का तरीका अलग है। तो चाहे आपका पुराना लैपटॉप हो, चाहे आपका नया लैपटॉप हो, या आप Windows 10, 11, 8 यूज कर रहे हो, या आपका Windows 7 या उससे पुराना कोई यूज कर रहे हो, तो मैं आज दोनों के बारे में बताऊंगा कि कैसे आप BIOS ओपन करोगे और कैसे UEFI ओपन करोगे। तो चलिए दोस्तों अब वीडियो को शुरू करते हैं। सो गाइस, पहले बात कर लेते हैं कि पुराने लैपटॉप में आप BIOS में कैसे इंटर करोगे। तो बहुत सिंपल है, फंक्शन की का यूज करना होता है, F1, F2, F3 ये जो कीज़ दिए हुए हैं। तो हर कंपनी ने अपना अलग अलग की सेलेक्ट किया हुआ है। जैसे मेरा Lenovo का लैपटॉप है तो इसमें F2 की प्रेस करने से हम लोग BIOS में जाते हैं। लेकिन इसको कब प्रेस करना होता है इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो जब आप सिस्टम को ऑन करते हो या रीस्टार्ट करते हो, कई सारे पीसी और लैपटॉप में रीस्टार्ट करने पे ये ऑप्शन आता है, या कई सारे में सिंपली आप पावर बटन से ऑन करते हो तो आ जाता है। तो मेरे में जैसे रीस्टार्ट करने पे आता है, तो आपके में जैसे भी आता हो तो हमें उसी समय ये की प्रेस करना होता है जो भी फंक्शन की असाइन किया गया है। विंडोज़ के लोगो आने से पहले, अगर विंडोज़ का लोगो आ गया है, अगर आपने लेट कर दिया है और विंडोज़ का लोगो आ गया है, तब ये काम नहीं करेगा अगर आप प्रेस करोगे तो। तो आपको फिर से यही प्रोसेस करना होगा। तो मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ कि कैसे करना है। तो मेरे में सिस्टम रीस्टार्ट करने से होता है, तो मैं आपसे सिस्टम को रीस्टार्ट करता हूँ। सो गाइज, ये हम लोग BIOS में आ गए हैं। अब यहाँ पे बहुत सारे इंपॉर्टेंट सेटिंग्स होती हैं, तो आप जिस वजह से भी BIOS में आए हो, जो भी सेटिंग करने के लिए यहाँ से आप कर सकते हो। और सेटिंग करने के बाद नीचे आप देख रहे हो कि F1, F2 कुछ एरो की या कुछ और भी जैसे F10 की भी वगैरह दिया हुआ है। तो यहाँ पे जैसे सेव करने के बाद जैसे सबसे कॉर्नर में आप देख रहे हो F10 की दिया हुआ है सेव एंड एग्जिट। तो जो भी चेंजेस आप करोगे उसके बाद F10 से सेव और एग्जिट हो जाओगे, आप यहाँ से सेव करके एग्जिट हो जाओगे। अब बात कर लेते हैं दोस्तों कि आजकल के जो नए लैपटॉप आ रहे हैं उसमें आप कैसे UEFI को ओपन करोगे, क्योंकि इसमें BIOS नहीं होता है, UEFI होता है। तो ये भी मेरा Lenovo का ही लैपटॉप है, लेकिन चूँकि इसमें UEFI है, इसमें Windows 11 है, तो इसका प्रोसेस अलग है। तो Windows 10 और 11 में ये अलग प्रोसेस होगा, क्योंकि आजकल के लैपटॉप में UEFI आ रहा है। तो आपको क्या करना है कि ऐसे लैपटॉप ओपन कर लेना है और उसके बाद से लैपटॉप को हम लोग रीस्टार्ट करेंगे। लेकिन रीस्टार्ट करने से पहले हम लोग शिफ्ट की को प्रेस कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं स्टार्ट बटन पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे पावर बटन पे क्लिक करता हूँ और यहाँ रीस्टार्ट पे क्लिक करने से पहले मैं शिफ्ट की को प्रेस कर लेता हूँ और रीस्टार्ट पे क्लिक कर देता हूँ। और इसके बाद अब आप शिफ्ट की को छोड़ सकते हो। तो ये जो प्लीज़ वेट लिख रहा है, अगर आप नॉर्मली बिना शिफ्ट की को प्रेस किए हुए अगर सिंपल आप रीस्टार्ट करते तो ये प्लीज़ वेट नहीं लिखता। तो ये तरीका है एडवांस स्टार्टअप मेन्यू को ओपन करने का। तो ये एडवांस स्टार्टअप मेन्यू ओपन हो गया है। अब यहाँ से हम लोग ट्रबल शूट पे क्लिक करेंगे और यहाँ एडवांस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप देख रहे हो UEFI firmware setting है, इस पे क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ से रीस्टार्ट पे क्लिक कर देंगे।
तो गाइज ये हमारा UEFI open हो गया है। अब यहाँ पे जो भी सेटिंग्स आपको करनी है वो सेटिंग्स करके, और सेम प्रोसेस है जैसे पुराने लैपटॉप में होता है कि यहाँ पे आप देख रहे हो कॉर्नर में दिया हुआ है कि F10 आप प्रेस करोगे तो आपका जो भी चीज़ें चेंज आप चेंज किए होंगे वो सेव हो जाएगा और आप यहाँ से एग्जिट हो जाओगे। सो गाइस इस तरह से आप BIOS में या UEFI में इंटर कर सकते हो और वहाँ पे जो भी सेटिंग्स आपको करनी है उसको चेंज कर सकते हो। वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा, कुछ पूछना चाहते हैं आप तो नीचे कमेंट करना, मैं आपको जरूर रिप्लाई करूंगा। और दोस्तों अगर आपको कंप्यूटर साइंस और इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर दबा लीजिएगा, ताकि जो मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। ऑल राइट फ्रेंड्स, फिर हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। This is Anand signing out.